कर लिया था electronic configuration के बारे में hunts rule के बारे में proper उसको revise कर ला है na hunts rule क्या बोलता है जब भी same energy के orbitals में electron की filling कर रहा हो पहले एक एक electron provide करो with same spin after that pairing can be done clear है और हमने electronic configuration लिखना सीखा था बिटा और कुछ तरीके बताये थे पुराने वाले period की novel gas लिखो और उसके बाद जो नए electrons की filling होई है उस period में बोलिख दो हना ये सारी बाते करी थी तो आज हम बच्चों आगे electronic configuration में move कर रहे हैं हना ध्यान से देखो भाई atomic number atomic number element element electronic configuration चल बात करते हैं थोड़ा सा periodic table की तरफ बापिस जाते हैं और देखो मैंने जो energy का order लिखवाया था लास्ट वीडियो में जो energy का order लिखवाया था बहां पर मैंने साथ थोड़ा सा गलत लिख दिया था मतलब बता तो सही रहा था लेकिन मैं दोके से कोई चीज रिपीट कर देती तो energy का order बापिस लिख लाना बच्चों देखो ध्यान से यहां पर हना क्या order आ रहा था वन इस यह फर्स पिरट इस और बिटर ने फिलिंग होगे फिर्स पिरिट खतम हो गया था और जो सेकेंड पिरिट के है तो पुराने वाले तो 1S में गय थे ठीक है उसके बाद बिटा 3S 3P यह आपका third period है यह आपका बच्चो third period है और मैं बात करूँ 4S उसके बाद 3D then 4P यह जाएगा अपना fourth period को भी पिरिट में नए लेक्ट्रॉन के फिलिंग कहां से स्टार्ट होती बिटा 4S से और खतम कहां पे होती है पी में जाके कहां पे होगी खतम जाके पी में जाके खतम होगी यह मेरा fourth period था क्लियर है बच्चो ऐसी अपना क्या जाएगा ध्यान से देखना 5S 4D 5P यहां पर मैंने साथ गरवड कर दी दी कला ना 4D 5P यह क्या हो जाएगा बच्चो fifth period क्या fifth period और ऐसे ही मेरा क्या जाएगा बच्चो ध्यान से देखना यहां पर 6S 4F 5D और 6P यह मेरा जाएगा six period में इन नए orbitals में फिलिंग होने वाली है six period में इन नए orbitals में फिलिंग होने वाली है देखो periodic table की दरब फ्रोड़ा चले हैं पर अना hydrogen helium ठीक है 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 लीना ने की रब से फर्याद बेटा मांगे car scooter बाप राजी ठीक है यात हो गए होंगे अब आपको elements science teacher विनीता कुमारी मन फे को ने क्यों जलाती हो ठीक है यारी जरा निभा मौत तक रुकाबट रा पड़े तो आग मैं कोज ठीक है आगे देखो ला हफ्ता वसूलरे उस इरफान पठान और हरबजन से और हरबजन से प्लियर है ठीक है बच्चों यहाँ पर लीथियम बेरेलियम की बात को न जाता देखो बी सी एनो एफ एनी कुछ इस तरीके से ना बैगन आलू गाजर इन थैला चंडिगर से गए सन पंजाब नेपाल थोड़ा सा इसको इस तरफ कर दो हाँ भई नेपाल पकिस्तान औस्टेलिया सब भेकारी औस्टेलिया के साथ बहुत बड़ी चोट हो गई तो आपको जानते ही हो हाँ ना ओसे टीपो फ्लोरीन, क्लोरीन, फ्लोरीन थोड़ा से तरफ करो, फ्लोरीन, क्लोरीन, ग्रोमीन, आयोडीन, एसे टाइन, हर बजन ने अगरकर का एक्सरे रुकवाया, रुकवाया यह था अपना पिरोड़ टेफ में, तो देखो, कोई भी पिरेड स्टार्ट होता है, ऐसे और खतम होता है, पी पे तो इसलिए फर्स्ट पिरेड में केबल दो एलिमेंट आए, क्योंकि वन एस तो होता है, लेकर कोई बन पर नहीं होता है, फिर मैंने क्या बताया था बच् पिरेड में कितने अलिमेंट आए, बताओ, नए अलेक्टरॉन कितने बढ़ सकते हो, क्योंकि एक लेक्टरॉन के बढ़ने से एक अलिमेंट बढ़ता है, क्योंकि एक एक अलिमेंट बढ़ता है, और एक अलिमेंट बढ़ेगा, बच्चों तो एक लेक्टरॉन बढ़ झालकि मैंने बताया था देखो बिटा अब नए लेक्राओं फिर से कितने आ सकते हैं मैकजिमम फीरड में आठ नए लेक्रों आ सकते हैं थार्ड पिरड खतम वह सले ओर इलिमेंट भी सोडियम से लेकर आरगं तक सोडियम से लेकर अरगं तक अब देखो ध्यान से बच्चो फोर्थ पीरिड में 4S 3D और 4P फिल होता है दो एलेक्ट्रोन ये समाल सकता है बाई 10 एलेक्ट्रोन ये समाल सकता है अच्छे एलेक्ट्रोन टूटल 18 हो जाएंगे की नहीं 18 हो जाएंगे देख लो एक दो तीन चार पांच छह साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदा सोला सत्रा अठार तो जितने नए लेक्ट्रोन की फिलिंग होगी उतने ही नए यहां पर एटीन एलिमेंट आ जाते हैं और शिक्स पिरिट की कानी परियोडिक टेबल में पढ़ते हैं लेंधनम की बाद कितने अलिमेंट आना चीए बटा थो कितने आना चीए दो नए लेक्ट्रोन यहां एंगे फॉटीन यहां जाएंगे शह यहां देखलो ट्वेंटिफोर प्लस इक्स थर्टी थर्टी टू एलिमेंट आना चीए तो गिनो जरा अभी कहोगे सर आप एटीन ही देख रहे हैं यहां से यहां तक गिनों के बटा एटीन ही देख रहे हैं अठारा लेकिन लेंधनम की बोला जाता है उनको बोला जाता है लैंथनौइट सिरीज क्या बोला जाता है बच्चो लैंथनौईट सिरीज पिरियॉडिक टेबल में यह पप पड़ते हो तो 18 प्लस 14 कितने हो गया बच्चो 32 elements हो गया कितने elements हो गया बाई 32 elements हो गये clear point यह बाद आपको समझ में आई ठी पीरिट का नंबर रहेगा दो यहां पर 6 ऐसे फिलिंग स्टार्ट होई थी जाके खतम कहां होई 6 पीरिट है कौन सा पीरिट है बिटा 6 पीरिट है साइंस टीचर विनीता कुमारी मन फे को ने क्यों जलाती हो गाना मत गाओ बर्दो पुरानी वाली गैस यूज करें पुरानी वाली गैस कौन सी है आरगन क्या है बिटा आरगन है कि नहीं अब बताओ आरगन के बाद किसकी फिलिंग होई होगी फोर्थ पीरिट है इसके पुर्थ इसटो फ्रस्टो फोर्रेश टू ऊहां पहुंच गया 5754 इसटो और 3D1 क्या हो जाएगा बद्चो फोर्हैस टू 3D1 क्या हो जाएगा बच्चो आरगन एक एक मě के मेल मान बढ़ाते चलो नया लिमन्ट आता जा रहा है 3D2 आरगन 4S2 अरे भाई 3D3 यहाँ पे लोचा डिसकस करेंगे भाई लोचा और कहां पे लोचा कॉपर में क्रोमियम और कॉपर में लोचा है ठीक है ध्यान से देखिए देवियर सजनों यहां पे बिटा क्या आना चीए था 4S3D4 आना चीए था यह नहीं होता यहां पे जो एक लेक्ट्रॉन है वो इधर जंप करता है क्या होता है बिटा एक लेक्ट्रॉन यह जंप करता है तो क्या हो जाएगा आर्गन 4S135 4S3D5 थीक है तो यहां पे क्या हो जाएगा बिटा आर्गन 4S2 इसका तो नORMAL वहीं आएगा 3d5 आना चीए था शिता आना 3D6 मत करता है ना 4S2 जाएगा जो नORMAL अबाव रूल को हर कोई फॉलो नहीं करता है हां maximum लोग फॉलो करते हैं maximum का देख्या आपबाव का रूल नहीं है आपबाव कोई मतलब scientist नहीं है building up इसका मतलब ठीक है clear रखना यह बाथ 4s23d6 कई बार मैं बोल देता हूं अबबाव का रूल उसका यह मतलब नहीं अबबाव रूल building up rule 3d6 clear आरगन 4s23d7 आरगन 4s23d8 यहां पे भी लोचा बिटा एक पे लोचा हुआ और यह तो वही हो जाएगा आरगन 4s23d10 3d10 तो कौन कौन से exceptions आगे बिटा exceptions हमारे आ गए chromium और copper का इनके बारे में आज की session में हमको discuss करना है कि ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है बाई clear है point तो पहले यह लिख लो पले लो वोख लोग में हो बाई कर कि ऋर बाई कर तो है तो 3S कोई भी पीरिट की फिलिंग में नए लेक्ट्रोन की स्टार्टिंग होती है ऐसे खतम में पी में होती है 3S 3P के बीच में 3D क्यों नहीं बढ़ा यूगि 3D की एनरजी 4S के बाद आती है इसलिए बताओ बच्चों 3S के बीच में 3D नहीं आया जाएगा 4S और 4P के बीच में जो एनरजी लेवल में एक्सिस करेगा बो बीच में जाएगा उनकी फिलिंग होगी लेकिन कोई भी पिरिट में नए लेक्ट्रोन की फिलिंग कहां से स्टार्ट होगी बच्चों ऐस से और खथम कहां पे होगी जाके पी खथम कहां पे होगी बटा जांज के पी पे को बदाव पच्चों एक्सेप्संस में जाते हैना ट्रीцен क्या था आपका एक्स्पेक्टिट था आपका chromium का electronic information यह होना था आरगन 4s2 थू ठीक है आरगन 4s2 3d4 होना चाहिए था एक्चुल क्या है भीटा एक्च्वल क्या है chromium का आरगन 4s1 3d5 यह 4s1 3d5 इसका expected क्या था इसका expected क्या था copper का argon 4s2 3d9 3d9 लेकिन actual क्या निकला actual इसका electronic अनिफेशन निकला copper का argon 4s1 3d10 4s1 3d10 copper का अब इन exceptions के बारे में हमाई discussion करना है तो पहले आप यह लिख डालो फिर अपन discussion करते हैं ठीके यहां पर लिख लो बच्चों हाना यह बना लिए होगा आपने बढ़ते हैं लिए लिख लिखन यह बच्ब लिखनगर कि अज़ लिखने लिखनेे लिखने का can be explained using two concepts, using two concepts, these exceptions can be explained using two concepts, पहला लिको बता, पहला, concept जोपन पाटराएं, extra stability of, extra stability of symmetrical electronic configuration, symmetrical electronic configuration, that is, half field, oblique, full field, half field, oblique, full field, इस पहला एक statement लिखेंगे, पहले ही heading डालो, पहले ही heading डालो बच्चों, extra stability of symmetrical electronic configuration, that is, half field, oblique, full field, क्या लिखना है जा रहे हैं, इस पर ध्यान से सुनना, अना, लिख लिख लिखेंगे, तो लिखो, half field and full field, half field and full field electronic configuration, half field and full field electronic configurations, half field and full field electronic configurations, have symmetrical distribution of, have symmetrical distribution of electrons, and are more stable, and are more stable, and are more stable than THAN, than THAN, distribution, non-symmetrical distribution, non-symmetrical distribution, distribution, are more stable than, any non-symmetrical distribution, clear point, in case of chromium, in case of chromium, CR, the electron from lower energy 4s orbital, in case of chromium, the electron from lower energy 4s orbital, jumps, jumps, to higher energy 3d orbital, jumps to higher energy 3d orbital, jumps to higher energy 3d orbital, to attain, to attain, to attain, to attain, to attain, to attain, half fields, to attain, half field stable configuration, to attain, half field stable configuration, to attain, half field stable configuration, full stop, in case of copper, in case of copper, in case of copper, in case of copper, electron from lower energy 4s orbital and electron from lower energy 4s orbital jumps to higher energy 3d orbital higher energy 3d orbital to attain to attain fulfilled stable configuration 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 clear point बास मच मैं ठीक है तो बताओ chromium का क्या configuration आ गया chromium का actual configuration क्या गया बच्चो 4s 3d5 क्या होगा बच्चो इस symmetrical stable क्यों है हर energy के orbital है sorry same energy के orbital है चाहेंगे सब के पास एक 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 electron रहे तो बाइचारा बराबर रहेगा कोई ना एक ज्यादा powerful होगा ना कोई कमजोर होगा stable configuration है तो इसको क्या बोलेगे बच्चा half field stable half field stable होता है half field stable होता है chromium ऐसी copper कभी actual क्या होगा है बच्चा भई भाइचारा बना रहे same energy के orbital में तो क्या हुआ सब के आँ दो दो लोगों को रख दो power बराबर बाट दो सब को तो क्या हो जाएगा यह fulfilled stable हो गया क्या हो गया बटा fulfilled stable हो गया एक ही electron जम करता है दिहान रखना एक ही electron जम करता है तो आपके साब से सर्क कार्बन को मैं दी मैं देखू कार्बन का according to symmetry according to symmetry expected electronic configuration ktoś of carbon of carbon should be क्या होना चीह कार्बन क्या होना चीह पतव कार्बन क्या होता है 4s2 sorry 2s2 2p2 होता है तो यहां पे भी एक electron को जंप करना चीह और एक electron को कूल करना चीह कुछ इस तरीके से होना चीह लेकिन इस तरीके से censorship नहीं होता हाफ फिल्ड फुल्फिल्ड की stability बिटा केबल हमेशा यदि आप electronic configuration की बात कर रहा हो और electronic configuration आपको क्या करना है बनाना है जब भी आपको electronic configuration बनाना है symmetric तो वो केबल आप D and F में बनाओगे किसमें बनाओगे D and F block में बनाओगे P P नाम के महले से यह छड़शाड नहीं कर सकते P नाम के महले हाँ पी हाफ फिल्ड स्टेवल होता है पी हाफ फिल्ड स्टेवल होता है लेकिन जब electron यहां से यहां जंप किया तो वो higher energy पे गया तो energy का requirement आया लेकिन stability तो मिली लेकिन उतनी stability नहीं मिली जितनी expected थी जितनी expected थी मतलब electron excited होके उतना energy release नहीं हो पाई जितना हमें electron jump करवाने में लगी समझ में आ रहा है तो carbon का actual क्या होता है बिटा तो बताओ क्या हो जाना चाहिए तो 2s1 2p3 हो जाना चाहिए था लेकिन इसा नहीं होता कारवन का actual क्या रहता है बिटा 2s2 2p2 होता है आप रूल के अकॉर्डिंग आप रूल के अकॉर्डिंग ही फॉल होगा ठीक है तो obviously यह half field stable बन रहा था stability मिली तो होगी थोड़ी मतलब half field stable तो होता है P वाला लेकिन क्या होता है इलेक्ट्रों दैने में ज्यादा नरजी लग गए जितना stability पाने में रिलीज हो पाती है clear इसलिए यह वाला conversion वैलेड ना होगी उसके case में यह वाला होगी बात समझ में आ गई तो यह हमने पहला concept पढ़ लिए extra stability of symmetric electronic confession half field object full field half field object full field clear point चलो आगे बढ़ते हैं आगे काने की तरब move करते हैं अगला लिक्ठ रहा है अपन concept of exchange energy concept of exchange energy उसके लिए हमें पहले दो definition पढ़ने ही पढ़ेगी बच्चो हाना क्या discuss कर रहा है अपन concept of exchange energy exchange energy क्या concept है तो पहले आपन समझते हैं exchange energy क्या होती है और एक pairing energy दो की definition लिखते हैं आपना exchange energy और दूसरा आपन definition पढ़ने वाले pairing energy pairing energy तो पहले definition लिखो बेटा है heading लगाओ सब लोग concept of exchange energy और पहले definition पढ़ रहा है exchange energy दूसरी पढ़ रहा है pairing energy यह क्या होती है इसके बार में discuss करते हैं ठीक है exchange energy में लिखो जरा amount of energy released exchange energy में लिखो amount of energy released amount of energy released लिखो जरा में लिखो amount of energy released in one exchange pair of electron amount of energy released in one exchange pair of electron amount of energy released in one exchange pair of electron within degenerate orbitals within degenerate orbitals within degenerate orbitals बताओंगा यह degenerate orbitals क्या होती है लिख लिया amount of energy released in one exchange pair of electron within degenerate orbital is called exchange energy is called exchange energy it always carries negative sign it always carries negative sign it always carries negative sign मतलब यह energy हमें से release होती है same energy के orbitals के जो electron है एक दूसरी की position exchange करते हैं यह बताओंगा कैसे करते हैं पेरिंगे लिखो बच्छो पेरिंगे लिखो पेरिंगे लिखो to pair up two unpaired electron in a orbital of same sub cell in a orbital of same sub cell is called is called pairing energy is called pairing energy it always carries it always carries positive sign it always carries positive sign it always carries positive sign मतलब pair up करवाने के लिए electron का energy दना पड़ेगा बो क्यों दना पड़ेगा वह बताऊंगा अभी ठीक है यह लिख लिख लिया in definitions को close कर दो para change करके लोगो para change करके लोगो बच्छो electrons of same energy orbitals electrons of same energy orbitals having same spin electrons of same energy orbitals having same spin can exchange their position, can exchange their position, electrons of same energy orbitals having same spin can exchange their position, this imparts, this imparts stability to the electronic configuration, this imparts stability, this imparts stability to the, stability to the electronic configuration, electronic configuration, jitnay jyadha exchanges hoenghe, utna jyadha, kya hooga bita, stability utna jyadha hooghe, stability utna jyadha hooghe, this imparts stability to the electronic configuration, देखो बेटा, chromium के case में, अब ध्यान से देख रहा है, एक एक वर्ड बता रहा हूं हाना, chromium के case में, आपके expected क्या था, expected था बच्चों, कुछ इस तरीके से, 1, 2, 3, 4, हाना, देखो यहाँ पे, ध्यान से देखना है, यह दो electron को जब आप pair करते हों, energy देना पड़ता है, क्योंकि repulsive force लगते है, repulsive force लगते है, हाना, तो देखो बिटाए, यहाँ पे number of exchanges की बात करूं, number of exchanges की बात करूं, तो देखो, electron को pair करने में energy देना पड़ता है, तो यही लिखवा है मैंने, same energy का orbital, मलब same orbital में, same orbital में जब आप दो electron को बिठाते हो, unpaid electron को, दो unpaid electron को बिठाओगे, उनको pair up करोगे, तो energy देना पड़ता है, that is pairing energy, अब exchange energy क्या होता है बिटा, ध्यान से देखना, degenerate orbital की यह tendency है, degenerate orbital मतलब, ध्यान से सुनो, degenerate orbital क्या होता है, degenerate orbitals होते है, orbitals of same energy, क्या होते हैं बच्चे, orbitals of same energy, orbitals of same energy, यह degenerate orbitals होते हैं, तो बताओ, यहाँ पे degeneracy कितनी है, यहाँ पे degeneracy कितनी है, पाच orbital की energy बराबर, एक, दो, 3, 4, 5, D generacy कितनी है, बच्चो 5, D generacy कितनी है, 5, clear है, तो जो same energy के orbitals है, और same spin के साथ, इसकी यह लिए clockbyis गुमरा, तो यह भी clockbyis, यह भी clockbyis, एक clockbyis, एक दूसरे की position exchange कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं बच्चो एक दूसरे की position यह exchange कर सकते हैं, ध्यान से देखना, कितने exchange होंग हां यह वाले लेक्ट्रोन को मैंने पकड़ा यह यार यह कलर ले आया है मैंने एक सिकेंड इस लेक्ट्रोन को पकड़ो फिर वही कलर यह क्या हो रहा है ध्यान का है मेरा हां कुछ भूत उता रहा है क्या यह वाले लेक्ट्रोन कहा जा सकते है इधर जा सकता है इधर जा सकता है, इधर जा सकता है तो इस process में same energy के same energy के orbitals के electron और same spin बाले के साथ अपनी position exchange कर सकते है यह इधर चला जाए तो यह इधर जाएगा यह इधर चला जाए तो यह इधर जाएगा यह इधर चला जाए तो यह इधर जाएगा जब यह इधर आएगा तो यह इधर जाएगा वाल एक्षेंज अल्रेडी इंक्लूड हो गया तो एक्षेंज कितने आएंगे बटा थ्री प्लस टू प्लस बन एक्षेंज कितने आ रहे हैं च्छे एक्षेंज आ रहे हैं तो छे एक्षेंज में यहां पर एनर्जी रिलीज हो लग रही है यहाँ पर क्या हो रहा एनरजी लग रही है यह बात समझ में आई कि नहीं है ठीक है अब देखो बच्चो actual configuration की बात करूँ actual की बात करूँ द्यान से देखना actual की बात करूँ तो कुछ इस तरीके से scenario होगा एक एक, दो, तीन, चार, पाँच देखो द्यान से यह एक्षेंज नहीं कर सकता क्योंकि एनरजी डिफरेंट है इन से हागी नहीं उसका कोई साथ ही नहीं है देखो बचा यहाँ पर एक्षेंज देखो एक्षेंज कितने आ रहे हैं यह वाला लेक्टर इधर जा सकता है इधर जा सकता है, इधर जा सकता है, इधर जा सकता है, चार, ये वाला, ये वाला, इधर जा सकता है, इधर जा सकता है, इधर जा सकता है, तीन, जब ये, अब देखो, ये वाला क्यों नहीं किना हूँ, क्योंकि जब ये वाला इधर जाता है, तो ये वाला इधर जाता है, व औरौराल इनर्जी का रिली से कहां पर जाता होगी बिटा इस वाले मोगी इसलिए single constellation यह वाला stable configuration ऐसी आप copper के case में देखलो बाई copper के case में बताओं बच्यों ज्यांसे देखना copper के case में हदा तो copper का क्या होता है expected क्या थे एक्स पेक्टेड था कुछ इस तरीके से 4S2 3D 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो बता नंबर आफ एक्षेंजे से बताओ बच्छो, नंबर आफ एक्षेंजे सेम स्पिन बाले और सेम एनरजी वाले लेक्ट्रोन अपनी पोजिशन एक्षेंज कर सकते हैं, तो देखो ये क्लॉग बाइस वाला क्लॉग बाइस से रिप्ल जा सकता तो वही आएंगे कितने 4 plus 3 plus 2 plus 1, अप एक्षेंज कर सकते हैं, ये वाला इससे कर ले, ये वाला इससे कर ले, ये वाला इससे कर ले, लेकिन यहां तो कोई उसका anti clock wise वाला है नहीं तो कितने action जाएंगे बच्चे बताओ प्लस 3 प्लस 2 प्लस 1 और pairing कितनी है बटा pairing है pairing है यहाँ पर कितनी है 1,2,3,4,5,5 pairing में energy लग रही है है कि नहीं बास मज़ में आ रही है अब देखो ध्यान से actual में क्या होगा actual में बता दो अब 1,10 pairing तो अभी भी उतनी है pairing तो अभी भी 5 है और exchanges कितने इस बार बढ़ गए जितने exchanges जो clock wise के लिए आ रहे था अब anti clock wise के लिए उतनी आ जाएंगे तो बता कौन सा stable कौन सा stable जहाँ पर number of exchanges जादा है pairing तो वही है तो यह electronic inflation ज्यादा stable हो गया बास समझ में आए clear fund ठीक चालो लेख डालो यह degeneracy है समझ में आगया orbitals of same energy orbitals of same energy clear fund ठाल यह लेख लो जल्दी से एक question लिखना बच्चू question लिखना find the degeneracy of find the degeneracy of first excited state of hydrogen atom find the degeneracy of first excited state of hydrogen atom यह ऐसे कर लो second excited state कर लो क्या कर लो second excited state find the degeneracy of second excited state of hydrogen atom hydrogen atom find the degeneracy of second excited state of hydrogen atom है तो देखो second excited state hydrogen atom single electronic system है तो order ध्यान रखना यह आएगा बच्चो इसके पास तो एक ही इलेक्ट्रोन है तो बताओ एक ही इलेक्ट्रोन है सबसे कम energy वाले में भर होगे first excited state बटा क्या होगा किसी में भी चल जाए चाहिए s के orbital में चाहिए s नाम के मौले में चल जाए p नाम के मौले में तो यह पूरी first excited state होगी यह पूरी first excited state होगी second excited state इधर चला जाए यह क्या है भी भी बाइण यह पूरी second excited state योगी सब orbitals के energy बराबर है यहाँ पी तो degeneracy कितने होगी भी पूरच मत बोलते है ना दिन मत बोलते है ना पाँच घर इसके तीन घर इसके और एक घर इसका तो टोटल degeneracy कितने हो जाएगी बच्चोँ? total degeneracy हो जाएगी 9, total degeneracy कितने हो जाएगी बच्चो, 9, कितने हो जाएगी 9, बताओ first excited state, second, तो 5, 3, 8 और 9 घर की एनरजी बराबर है, तो degeneracy कितने हो जाएगी 9, अब मैं आप से बूछता, find degeneracy of second excited state of H negative, अब H negative multi electronic system हो जाता, और multi electronic system में बताओ क्या order आता, first 1S, 2S, 2P, तो यह first excited state होती, और यह second excited state होती, तो वहाँ पे degeneracy कितने हो जाती, बताओ, 3 हो जाती, कितने हो जाती, H negative की second excited state में degeneracy कितने हो जाएगी, बताओ, 3, क्या हो जाएगी, 3 हो जाएगी, clear point, यह question समझ में आया, ठीक है, अगला heading दालो, अगला heading दालो बत्यो, addition or removal of electron, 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 ठीक है, ध्यान रखना, जब भी filling of electron होगा, जब भी filling of electron होगा, neutral item में, according to above rule होगा, क्या होगा बता, above rule को ही आपको follow करना पड़ेगा, जैसे iron क्या होता है, बता, iron क्या होता है, argon, 3D6, 4S2, यह होता है, तो Fe negative क्या होगा बिटा, 4S के बाद electron किस में आता है, 3D में आता है, तो क्या होजाएगा, 3D7, 4S2, 3D7, 4S2, तो filling of electron हमेशा above rule के according होती है, clear है, 4S के बाद 4P में मत डाल देना, 4S2, 4P, 3D, 4S के बाद electron किस में आता है, 3D में आता है, लेकिन, removal of electron, removal of electron बिटा, हमेशा, ठीक है, above rule को follow करना है, filling of electron, neutral item के लिए above rule लिखो, rule के according electronic confession लिखो, फिर electron की filling करो, removal of electron, यह होता है, from highest value of N, from highest value of N, अब आप कहोगे, सर, iron है, argon 3D6, 4S2, 4S के बाद 3D के इनर्जी होती है, बिटा वो orbital के इनर्जी है, 4S के बाद 3D orbital के इनर्जी है, अब यदि आप से बोलूं, तो सर कहोगे, मैं FE positive बनाऊँ न, तो मैं लिख दूंगा, argon 3D orbital के इनर्जी जादा है, तो 3D5 वोना चाहिए, बिल्कुल गलत, electron हमेशा highest value of N से जाता है, बिटा, क्या बन जाएगा, यह क्या बन जाएगा, आरगन 3D5, 4S1, 3D5, 4S1, electron हमेशा highest value of N से जाता है, इसको इस तरीके से ध्यान रख लो, कि electron की filling के बाद, electron की filling के बाद, neutral atom में जब आपने electron की filling कर दी बैच्चो, neutral atom में जब भी आपने electron की filling कर दी, उसके बाद, उसके बाद, 4S की electron की energy जादा है, 3D वाले की कम है, इस तरीके से ध्यान रख लो, तो अपने अब काम हो जाएगा, ठीक है, बास मैं आ रही, तो जब भी electron remove करना, highest value of N से करना है, जब भी electron की filling करना है, तो आप बाव rule को follow करन है, clear point, तो यह सारा हमने quantum number cover up कर लिया, proper quantum number आपका, हर एक concept मैंने बता दिया, इसको proper तरीके से revise कर लो, अब बढ़ियां से work out करो बच्चों, तो मिलते हैं next session में, बाई बाई